दोस्तों, आज की वीडियो में हम जलियांवाला बाग हत्याकांड के बारे में संपूर्ण जानकारी लेंगे। यह जानकारी हर एक प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी एवं जनरल नॉलेज के लिए अति महत्वपूर्ण है। हेलो दोस्तों, मैं हूं हेमंत कुमार और आप देख रहे हैं स्मार्ट विजन GK चैनल। शुरू करते हैं हम आज का टॉपिक जलियांवाला बाग हत्याकांड। 13 अप्रैल 1919 को बैसाखी के दिन amritsar में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ। अराजक और क्रांतिकारी अपराध अधिनियम anarchical and revolutionary crime act 1919, जिसे रॉलेट एक्ट के नाम से जाना जाता है, यह एक्ट 18 मार्च 1919 को पारित किया गया था तथा 21 मार्च 1919 से लागू कर दिया गया था। डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू दोनों महत्वपूर्ण प्रमुख नेताओं को रॉलेट एक्ट के खिलाफ शांतिपूर्ण विरोध करने पर गिरफ्तार कर लिया गया था तथा उसे शहर से बाहर भेज दिया गया था। डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के विरोध में जलियांवाला बाग में एक जनसभा हुई थी। उस समय शहर में मार्शल लॉ लगा हुआ था। तत्कालीन British brigadier general Reginald Dyer ने अपने सैनिकों के साथ घटनास्थल पर पहुंचकर सभा को घेर लिया और वहां से बाहर जाने के एकमात्र रास्ते को अवरुद्ध कर लिया। शांतिपूर्ण हो रही इस सभा पर general dyer ने सिपाहियों को गोली चलाने का आदेश दिया। इस अंधाधुंध गोलीबार में कई लोग मारे गए। इस स्थल से भागने के लिए कोई रास्ता नहीं था, इसलिए कुछ लोग जान बचाने के लिए मैदान में मौजूद एकमात्र कुएं में कूद गए। जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जांच समितियां, कौन-कौन सी जांच समितियां थी वो हम देखते हैं। जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए british सरकार ने 19 अक्टूबर 1919 ईस्वी सन में डिसऑर्डर इंक्वायरी कमेटी का गठन किया था। इस समिति के अध्यक्ष लॉर्ड विलियम हंटर थे, इसलिए उसके नाम पर से इस कमेटी को हंटर कमीशन के नाम से भी जाना जाता है। हंटर कमीशन में 5 अंग्रेज एवं 3 भारतीय सदस्य थे। हंटर आयोग के भारतीय सदस्य कौन थे वो देखते हैं। उसमें 3 भारतीय सदस्य थे, उसमें एक सर चिमनलाल सीतलवाड़, 2 साहबजादा सुल्तान अहमद और 3 जगत नारायण। यह हंटर आयोग के भारतीय सदस्य थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए मदन मोहन मालवीय के नेतृत्व में एक गैर आधिकारिक आयोग नियुक्त किया। इस आयोग के अन्य सदस्य मोतीलाल नेहरू और एम के गांधी थे। सरकारी रिपोर्ट के अनुसार इस गोलीबार में तीन सौ उनासी व्यक्ति मारे गए, जबकि कांग्रेस समिति के रिपोर्ट के अनुसार लगभग 1000 व्यक्ति मारे गए। हंटर कमीशन की रिपोर्ट आने पर 1920 ईस्वी सन में ब्रिगेडियर जनरल रेजिनाल्ड डायर को पदावनत करके कर्नल बना दिया गया और उसे अक्रिय सूची में रख दिया गया।
ब्रिगेडियर जनरल रेजिनाल्ड डायर को स्वास्थ्य विषयक कारणों से ब्रिटेन वापस भेज दिया गया। ब्रिटेन में हाउस ऑफ कॉमन्स ने जनरल रेजिनाल्ड डायर का निंदा प्रस्ताव पारित किया, जबकि हाउस ऑफ लॉर्ड्स ने उसकी प्रशंसा करते हुए उसका प्रशस्ति प्रस्ताव पारित किया। विश्वव्यापी निंदा के कारण british सरकार ने जनरल रेजिनाल्ड डायर का निंदा प्रस्ताव पारित किया। 1920 ईस्वी में जनरल रेजिनाल्ड डायर को इस्तीफा देना पड़ा। शंकर नायर ने जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में महात्मा गांधी ने कैसर ए हिंद की उपाधि वापस लौटा दी। जमनालाल बजाज ने राय बहादुर की उपाधि वापस लौटा दी। रविंद्रनाथ टैगोर ने सर की उपाधि वापस लौटा दी। 13 मार्च 1940 को udham singh ने लंदन के कैक्सटन हॉल में जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय लेफ्टिनेंट गवर्नर रहे माइकल ओ डायर को गोली मार दी। इस घटना के कारण udham singh को 31 जुलाई 1940 को फांसी की सजा दी गई। 1920 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने एक प्रस्ताव पारित करके जलियांवाला बाग हत्याकांड के स्थल पर एक स्मारक बनाने के लिए एक ट्रस्ट की स्थापना की। इस साइट पर एक स्मारक बना गया है, जिसकी डिजाइन अमेरिकी वास्तुशास्त्र बेंजामिन पोल्क द्वारा तैयार की गई है। 13 अप्रैल 1961 को भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने इस स्मारक का उद्घाटन किया था। दोस्तों, जलियांवाला बाग हत्याकांड का यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और स्मार्ट विजन GK चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।